वाराणसी में ज्ञानवापी के सर्वेक्षण से जुड़ी ASI के सर्वे रिपोर्ट की जानकारी सामने आ गई है। हिंदू पक्ष के वकील मिस्टर जैन ने मीडिया के सामने आकर रिपोर्ट के कुछ डिटेल शेयर की है। ASI ने अपनी डिटेल में कहा है कि मौजूदा ढांचे के निर्माण से पहले वहां एक बड़ा हिंदू मंदिर मौजूद था। मुताबिक ASI ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि मौजूदा ढांचे के शिलालेख में महामुक्ति मंडप भी मिला है। ASI के पास शिलालेख का टूटा हुआ पत्थर पहले से मौजूद था। ASI ने यह भी बताया कि पहले से बने मंदिर को पिलर्स को दोबारा से इस्तेमाल किया गया है। रिपोर्ट में बताया गया है कि ढांचे के तहखाने में हिंदू देवी देवताओं की मूर्ति मिली है। इन मूर्तियों को तहखाने के नीचे मिट्टी से दबा दिया गया था। ASI ने बताया कि ढांचे की पश्चिमी दीवार हिंदू मंदिर का ही हिस्सा है। यह बात पूरी तरह से स्पष्ट है। ASI ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि 17वीं शताब्दी में हिंदू मंदिर को तोड़ा गया था। इसके टूटे हुए मलबे से ही वर्तमान ढांचे को बनाया गया था। इससे पहले इलाहाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस रोहित रंजन अग्रवाल की बेंच ने अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी की याचिकाओं को खारिज कर दिया था। कमेटी ने अपनी याचिका में इस जमीन के मालिकाना हक विवाद के मुकदमों को चुनौती दी थी। कमेटी और उत्तर प्रदेश के सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड की मुख्य तर्क ये था कि इस मुकदमे को पूजा स्थल अधिनियम के तहत खारिज कर दिया जाना चाहिए। मामले की सुनवाई करते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा था कि मस्जिद परिसर में मुस्लिम तत्व या हिंदू तत्व हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल इस पर कोई फैसला नहीं किया जा सकता। इसी के साथ ही कोर्ट ने 1991 में मुकदमे की सुनवाई को मंजूरी दे दी थी। हाईकोर्ट ने यह भी कहा था कि एक मुकदमे में ASI का सर्वे कराया गया था, इसे बाकी मुकदमों में भी दायर किया जाएगा। इसी के साथ ही अगर निचली अदालत को लगता है कि किसी हिस्से का सर्वे कराने की जरूरत है तो अदालत को सर्वे कराने के निर्देश भी दे सकती है। इस पूरी खबर में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप देख रहे थे khabari lal TV, मैं हूं आकांक्षा, धन्यवाद।